All right, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। आज हम बात करेंगे Xiaomi redmi note 11T 5G के बारे में, जानेंगे इसके फुल फीचर एंड स्पेसिफिकेशन और क्या है इस मोबाइल में कुछ खास। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल की डिस्प्ले के बारे में, जिसमें 6.6 इंचेस की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 399 ppi होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस मोबाइल में गोरिल्ला ग्लास 3 स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जीपीयू के बारे में। इस मोबाइल में एंड्रॉयड 11 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। चिपसेट मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 5G होगा। और अगर बात करें इस मोबाइल के जीपीयू की, तो इस मोबाइल में माली G57 MC2 GPU आपको देखने को मिल जाएगा। आप बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें 50 और 8 मेगापिक्सल के एक डुअल कैमरा आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में HDR का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस मोबाइल से 1080p में अच्छी क्वालिटी की फोटोज़ और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस मोबाइल में 16 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी 1080p होगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की, तो इस मोबाइल में कार्ड स्लॉट नहीं होगा। इंटरनल मेमोरी 64 GB और 128 GB के वेरिएंट में होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की, तो ये मोबाइल आपको चार जी बी, छः जी बी और आठ जी बी के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस मोबाइल में एक अच्छी क्वालिटी का स्टीरियो लाउड स्पीकर आपको देखने को मिलेगा और 3.5 mm जैक भी आपको इस मोबाइल में मिल जाएगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। आप बात करते हैं इस मोबाइल की बैटरी के बारे में, जिसमें 5000 mAh के एक LiPo battery आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस मोबाइल में 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस मोबाइल में 2.0 टाइप सी USB port आपको देखने को मिलेगा। इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर इस मोबाइल में होगा। अगर बात करें NFC की, तो इस मोबाइल में NFC का फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कलर की, तो ये मोबाइल आपको ब्लैक, व्हाइट और ब्लू कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का प्राइस 16,999 होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के रिलीज डेट की, तो ये मोबाइल 7 दिसंबर को रिलीज हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस मोबाइल का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।